तो हम अभी बात करेंगे आपके साथ next seven days के बारे में, highlight the next seven days तेकि conditional formatting में एक options पहले से available है date offering के अंदर में in the last seven days तेकि मैं इसी के opposite next seven days में आज की current date से अगले 7 दिन की date highlight करना चाहता हूँ तो इसके लिए हमें conditional formatting के new rules में जाना पड़ेगा यूज formula और यहाँ पर formula देना पड़ेगा तो formula क्या देना पड़ेगा? यहाँ देना पड़ेगा formula and क्योंकि multiple conditions है हमने बोला कि a2 is greater than equal to today today current list of date होता है और हमने यहाँ पर लिखा a2 is less than equal to today plus six और फिर यहाँ पर अपने हम formatting को highlight कर देते है जो फॉर्मेटिंग देना हमने formatting दे दिया highlight करने के लिए और हमने इसको okay कर दिया इसके बाद हमने फॉर्मेट प्रिंटर से लिया और नीचे तक प्रेंट कर दे जहां तक आपको डेट चाहिए वहां तक यहां देखे इस तरह से हमारा प्रेंट हो गया अब इसमें जो आप यह मंत लागए कि के दे सकते हैं कि मैं इस मंत के करेंट के देट से नीचे हो तो इस तरह की सिक्वेंस्थी वीडियो और लॉंक वीडियो के लिए आप में मुवाइल एपडाउन लोएप कर सकते हैं या फिर में चैनल को सेश्टराइब कर सकते हैं में मॉवाईल要 एप में सारे वीडियो से ठ nombre है तो आप ले